दोस्तों, आज हम लोग मैथ्स के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक Simple Interest और Compound Interest के बारे में बात करेंगे। सभी एग्जाम्स के लिए ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो IBPS PO का एग्जाम हो या फिर clerk का एग्जाम हो। 30 से 40 सेकंड में कैसे किसी क्वेश्चन को हैंडल करना है, इस बारे में बात होगी। आप देख रहे हैं Bankers Point, हमारी नई वेबसाइट bankers point dot O R G को जरूर विजिट करें। मैंने इस वीडियो को, इस टॉपिक को दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया है, जिसमें एक वीडियो जो आप देख रहे हैं ये part1 है, जिसके अंदर मैं आपको कुछ short tricks बताऊंगा और सिंपल एग्जाम्पल से उनको समझाने की कोशिश करूंगा। जब अपन लोग short tricks को अच्छे से सीख जाएंगे उसके बाद में पार्ट टू के अंदर मैं कुछ अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आपको उन short tricks की मदद से सॉल्व करके दिखाऊंगा। हमने एक फेसबुक पे पेज बनाया है जिसको आप लोग लाइक कर सकते हैं, जो डिस्क्रिप्शन में मैंने Facebook Page का लिंक दिया हुआ है, जिससे आपको सारी अपडेट्स फेसबुक पर मिल जाएंगी। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। पहले मैं कुछ छोटी-छोटी चीज़ें, छोटे-छोटे एग्जाम्पल्स के साथ आपको समझाने की कोशिश करूंगा। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, 5000 रुपीज़ की राशि पर 10% प्रतिवर्ष दर से 3 वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। The compound interest on R S five thousand for three years at ten percent per M N will amount to. ठीक है दोस्तों, तो इसको निकालने के लिए एक तो अपने पास फॉर्मूला है, ठीक है, या तो अपन फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं या फिर कुछ मैं आपको फास्ट एक ट्रिक बताता हूँ, उससे आप लोग ऐसे क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि how to calculate compound interest, मतलब CI की शॉर्ट ट्रिक मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। दोस्तों, जब आपको 2 साल का CI निकालना हो, 2 ईयर का, जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पे अपन लेते हैं 1000 रुपीज़, 10% की रेट पे 2 ईयर्स के लिए अपने को CI निकालना है। तो दोस्तों आप सिंपल 1000 रुपीज़ को लिख लीजिए, उसके बाद दो लाइन ऐसे खींच लीजिए। ये 10% है, इसको मैं 1/10 लिख सकता हूँ। हर बार किसी भी परसेंटेज को आप फ्रैक्शन में लिख लीजिए। 1/10 कैसे आया, 10/100 किया मैंने, तो वहाँ से क्या आ गया, फ्रैक्शन के रूप में 1/10 आ गया ये। यहाँ पे 1/10 लिख दीजिए, वहाँ पे 1/10 लिख दीजिए। दोस्तों इन दोनों को अब मल्टीप्लाई करने के बाद में यहाँ पे 100 आ जाएगा, यानी कि 1000 का 10% 100 मैंने लिख लिया यहाँ पे, ऐसे ही यहाँ पे लिख लिया। चूंकि ये Compound Interest है इसलिए इंटरेस्ट के ऊपर फिर से इंटरेस्ट लगेगा, इसलिए यहाँ पे फिर से 1/10 करके ये 10 हो गया, यानी कि 1000 रुपीज़ के ऊपर 2 ईयर का जो Compound Interest है वो हो गया 210 रुपीज़। दोस्तों इससे क्या होगा, आपको स्क्वायर क्यूब इन सब चीज़ों के चक्कर में नहीं पड़ना पड़ेगा। ये हो गया 2 ईयर के लिए, या आप समझ गए होंगे। और ज़्यादातर जो क्वेश्चंस होते हैं वो 2 ईयर के ऊपर बेस्ड ही होते हैं, तो इसलिए आपको वहाँ पे ये ट्रिक लगानी है। ये ट्रिक अभी थोड़ा सा आपको लग रहा होगा इसमें बहुत ज़्यादा कुछ लिखना पड़ रहा है, लेकिन दोस्तों ये बहुत तेज़ी से क्वेश्चन इससे सॉल्व होता है। जब अपने पास हार्ड लेवल के क्वेश्चन आएंगे तब ये tricks बहुत ज़्यादा काम में आने वाली है, तो इसको आप अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लीजिए।
तीन और चार साल के जब ब्याज अपने को कैलकुलेट करवाता है तो उस टाइम पर अपने से ज़्यादा वो मेहनत नहीं करवा, मतलब ज़्यादा उसमें डिफ़िकल्ट क्वेश्चन में नहीं बनाते, वो डायरेक्ट या तो आपको अमाउंट पूछेगा या प्रिंसिपल पूछेगा या फिर Compound Interest पूछ लेगा। तो दोस्तों जैसे कि इस क्वेश्चन के एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ का थ्री ईयर का CI निकाल के दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, फाइव थाउजेंड रुपीज़ के लिए तो दोस्तों यहाँ पे दस प्रतिशत ब्याज की दर है जिसको मैं वन बाई टेन लिख लेता हूँ और यहाँ पर तीन साल का ब्याज। तो मैं आपको एक ट्रिक दे रहा हूँ, ट्रिक तीन साल के लिए जो ट्रिक है वो एक नंबर है थ्री थ्री वन। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले मैं पहला नंबर यूज कर रहा हूँ, ये यहाँ पे मैंने थ्री लिख दिया, मल्टीप्लाई बाई वन बाई टेन, ये यहाँ से वन बाई टेन आ गया, मल्टीप्लाई बाई फाइव थाउजेंड। ठीक है दोस्तों, जो फाइव थाउजेंड का टेन परसेंट मैं यहाँ पे निकाल रहा हूँ, प्लस थ्री मल्टीप्लाई बाई, दोस्तों यहाँ पे सोल्व कर लिया मैंने इस ब्रैकेट को यहाँ पे, तो यहाँ पे फाइव हंड्रेड आ गया, ये फाइव हंड्रेड मैंने यहाँ पे लिख लिया इंटू वन बाई टेन। ठीक है दोस्तों, प्लस ये वाला जो थ्री है ये वो ट्रिक के नंबर यहाँ से आया है। इसके बाद में प्लस वन वन यहाँ से सोल्व जब मैंने किया तो यहाँ पे फिफ्टी आ गया था, तो fifty multiply by one by ten. तो दोस्तों तीनों को सोल्व करके जोड़ दीजिए तो यहाँ पे आ गया fifteen hundred plus one fifty plus five, तो ये हो गया सिक्सटीन फिफ्टी फाइव। दोस्तों ये अपना आंसर यहाँ पे आ गया बी। तो दोस्तों इस ट्रिक से आपको क्यूब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और डायरेक्ट आप लोग बहुत ही आसानी से तीन साल का जो CI होगा वो आपका निकल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसमें आपकी कैलकुलेशन थोड़ी कम हो जाएँगी, जब आप इसको दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो बहुत तेज़ी से ये क्वेश्चन होने लग जाएगा, आप तीस से चालीस सेकंड में आराम से इसको कर लेंगे। अब दोस्तों चार साल की जो ट्रिक है वो बताता हूँ कि कभी-कभी डायरेक्ट फोर ईयर का CI पूछ लेता है। ठीक है दोस्तों, तो फोर ईयर के CI के लिए आपको जो ट्रिक थी, जो नंबर था फोर सिक्स फोर वन, जैसे आपने थ्री थ्री वन जो थ्री ईयर का जो अपना था ट्रिक थी three three one three three one, जैसे इस नंबर को यूज किया वैसे ही फोर ईयर के लिए इन चार नंबर्स को आपको यूज कर लेना है, फिर चारों को जोड़ने के बाद में फोर ईयर्स का CI आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक आपको बात समझ में आई होगी। दोस्तों अब मैं आपको बताना चाहूँगा नेक्स्ट क्वेश्चन में एक डायरेक्ट फॉर्मूले के तौर पे मैं आपको ट्रिक दे रहा हूँ। इस फॉर्मूले को आपको याद करना है और डायरेक्ट इस टाइप का क्वेश्चन आए तो उस फॉर्मूले को अप्लाई करके आपको क्वेश्चन का आंसर निकालना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे अपने को दिया है कि the difference between simple interest and compound interest of a certain amount of money at twenty percent per annum for two years is forty eight. Forty eight rupees जो Simple Interest और Compound Interest है उसका डिफरेंस दिया हुआ है, और जो रेट है वो अपने को ट्वेंटी परसेंट दी हुई है और जो टाइम है वो अपने को टू ईयर्स दिया हुआ है। तो दोस्तों डायरेक्ट जो फॉर्मूला है अपना यहाँ पे सम निकालने का, तो वो है D by P, sum का मतलब वही प्रिंसिपल अमाउंट है, D by P is equal to R by hundred का होल स्क्वायर टू ईयर के लिए। ये यहाँ पे डिफरेंस हो गया, ये प्रिंसिपल हो गया, ये हो गया यहाँ पे रेट हो गया। तो देखिए दोस्तों डिफरेंस अपने को 48 दिया है, प्रिंसिपल अमाउंट अपने को निकालना है, जो रेट है वो अपने को 20 दी है, यहाँ पे 100 हो गया तो इसका स्क्वायर हो गया, तो ये यहाँ से कट जाएगा, तो 48 by P is equal to one by twenty five. तो दोस्तों यहाँ से जो प्रिंसिपल अमाउंट था वो 48 इंटू ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, तो यहाँ से जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी आपको 1200। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक आप लोगों को ये क्वेश्चन होपफुली समझ में आया होगा। ठीक है, अब इस क्वेश्चन की मैं आपको एक अलग से ट्रिक बताऊंगा जिसमें आपको कोई भी फॉर्मूला यूज़ में नहीं लेना है, लेकिन वो ट्रिक मैं इस सेशन के लास्ट में दोबारा से इस क्वेश्चन को समझाऊंगा तब बताऊंगा। तो इसलिए इस क्वेश्चन की मैं एक ट्रिक और बताऊंगा, अगर किसी को फॉर्मूला याद नहीं हो रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आराम से आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों एक बहुत अच्छा मैं आपको कॉन्सेप्ट बताने वाला हूँ। यहाँ पे अपने को क्या दिया होता है, यदि ब्याज की गणना प्रत्येक वर्ष के आधार पर की जाए तो एट थाउजेंड रुपीज़ की राशि दो वर्षों के अंदर eighty eight hundred twenty rupees हो जाएगी। इस प्रकार चक्रवृद्धि ब्याज की दर कितनी होगी? आपको प्रिंसिपल अमाउंट दे दिया है, अमाउंट दे दिया है जो लास्ट के अंदर जुड़ने के बाद आएगा, तो आपको डायरेक्ट चक्रवृद्धि ब्याज की दर निकालनी है। दोस्तों इस क्वेश्चन को अगर आप फॉर्मूले से करने बैठेंगे तो बहुत ही ज़्यादा ये क्वेश्चन उलझ जाता है और टाइम पे सोल्व नहीं हो पाता है। इसलिए दोस्तों सिंपल सा मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। ये आठ हज़ार रुपये थे, ये दो साल में कितने हो गए, eighty eight hundred twenty rupees हो गए, यानी eight thousand eight hundred twenty rupees हो गए। दोस्तों जितना आप इनको काट सकते हो उतना काट लीजिए एक बार के लिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैं फोर से फिर काट देता हूँ, टू से काट देता हूँ, तो यहाँ पे four hundred, four four one. अब दोस्तों यहाँ पे टाइम क्या है, टू इयर्स, तो इसका स्क्वायर रूट ले लीजिए, दोनों साइड स्क्वायर रूट ले लीजिए, तो यहाँ पे ट्वेंटी आ गया, यहाँ पे ट्वेंटी वन आ गया। अब दोस्तों आप CI SI सब भूल जाइए, आप ये मान लीजिए कि कोई राशि ट्वेंटी से ट्वेंटी वन हो गई तो कितना इंक्रीज आया इसके अंदर, तो कितना इंक्रीज आया वन का, कितने के ऊपर, ट्वेंटी के ऊपर, तो इसका परसेंटेज निकाल लिया मैंने, तो यहाँ पे डायरेक्ट आ गया अपना फाइव परसेंट। ठीक है दोस्तों, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको ध्यान में रखना है एट थाउजेंड की राशि दो साल में एट एट टू जीरो हो गई। ठीक है, उसके बाद में जितना आप उनको काट सकते हो आपस के अंदर, टू से काट लिया मैंने, उतना काट के उनको सोल्व कर लीजिए, एक रेशियो के हिसाब से इन दोनों को सोल्व कर लीजिए। यहाँ पे आप लोग रेशियो भी मान सकते हैं कि ऐसे रेशियो के हिसाब से मैंने यहाँ पे इसको सोल्व कर लिया। ठीक है, इसके बाद में टू, दो साल का अगर टाइम है तो स्क्वायर रूट ले लीजिए, उसके बाद में आराम से आप लोग सोल्व कर सकते हैं। ये मानते हुए कि ट्वेंटी की राशि दो साल में ट्वेंटी वन हो गई, तो उसके ऊपर अब मैंने सिंपल ट्वेंटी ट्वेंटी वन हो गया, तो उसके ऊपर मैंने परसेंटेज इंक्रीमेंट निकाल लिया है। ठीक है दोस्तों, अगर यही क्वेश्चन तीन साल के लिए आ जाए तो क्या करना है, उसके लिए भी सिंपल सी चीज़ है। जैसे कि वही दिया हुआ है टेन थाउजेंड की जो राशि है अपने पास वो thirteen thousand three hundred ten rupees हो जाती है, लेकिन इस बार जो टाइम है वो थ्री ईयर दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो क्या करना है, सिंपल यहाँ पे टेन थाउजेंड ले ली, लिख लीजिए, मैं रेशियो मान लीजिए जैसे कि मैंने बताया, इनको सोल्व कर लीजिए। आगे ये सोल्व होगा नहीं तो ये सिंपल अपना ये आ गया। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तीन वर्ष है, थ्री इयर्स यहाँ पे लिखा हुआ है, अपने पास टाइम थ्री ईयर का दिया हुआ है, तो इस बार अपन स्क्वायर रूट नहीं लेके क्यूब रूट लेंगे। तो इसका क्यूब रूट कितना होगा टेन, इसका क्यूब रूट हो जाएगा इलेवन, तो टेन की राशि इलेवन हो गई, तो कितना इंक्रीमेंट आ गया, वन इंक्रीमेंट कितने के ऊपर, दस के ऊपर, तो इसका परसेंटेज निकाल लिया यहाँ पे दस परसेंट, ये आ गया सी आंसर आ गया आपका। ठीक है दोस्तों, इससे क्या होगा, आपका क्वेश्चन बहुत फास्ट हो जाएगा, तीस से चालीस सेकंड में आराम से आप लोग कर पाएंगे। ये छोटी छोटी जो tricks हैं दोस्तों, आगे जाके आपको जो हार्ड लेवल के क्वेश्चन, जो अच्छे लेवल clerk लेवल तक तो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, जब आप आगे जाके PO लेवल या SBI PO लेवल के क्वेश्चन करेंगे तो आपको इन short tricks की अगर आप मदद लेंगे तो टाइम बड़ा सेव होगा। इसलिए इनको अच्छे से सीखिए, अच्छे लेवल के क्वेश्चन मैं आपको पार्ट टू के अंदर ज़रूर बताऊँगा, इसलिए अभी आप इन tricks को अच्छे से दिमाग में बिठाइए। यहाँ पे अपने पास दिया गया है वह राशि बताइए जो दो वर्ष बाद टेन परसेंट की चक्रवृद्धि ब्याज दर पर two thousand four hundred twenty rupees हो जाएगी। यानी कि दोस्तों आपको इस बार क्या दे दिया, प्रिंसिपल अमाउंट पूछ लिया, यानी कि मूलधन पूछ लिया आपसे, और यहाँ पे अमाउंट यानी कि मिश्र धन, हिंदी मीडियम के लिए मिश्र धन आपको दिया हुआ है टू फोर टू ज़ीरो, ठीक है, और यहाँ पे आपको रेट भी दी हुई है टेन परसेंट, ठीक है दोस्तों, जिसको मैं वन बाई टेन लिख सकता हूँ। दोस्तों जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, सिंपल आपको टाइम भी दिया हुआ है टू ईयर। जब भी दोस्तों आपके पास ऐसा क्वेश्चन आए तो सिंपल रेट को फ्रैक्शन में लिखने के बाद में जो ये नीचे जो भी नंबर आ रहा है, चाहे ये टेन हो इलेवन हो कुछ भी हो, यहाँ पे टेन आ रहा है, इस टेन को आप एक बार लिख लीजिए। और अगर टू ईयर का टाइम है तो इसको स्क्वायर कर दीजिए, अगर थ्री ईयर का तो क्यूब कर दीजिए। तो यहाँ पे टू ईयर का टाइम है इसलिए मैंने इसको क्या कर दिया, स्क्वायर कर दिया, ठीक है। तो ये नंबर आ गया अपने पास हंड्रेड। इसके ऊपर मैं टेन परसेंट की रेट से CI निकाल लेता हूँ, जैसे कि मैंने आपको ट्रिक बताई थी टू ईयर का CI निकालने के लिए। तो यहाँ पे मैंने टू ईयर का CI निकाल लिया, ये मैंने बता दिया है वीडियो के शुरू के भाग में कैसे निकालना है। तो यहाँ पे जो CI आई है वो ट्वेंटी वन रुपीज़ आ गया अपने पास।
ठीक है दोस्तों, ठीक है, टोटल मिला के कितना आ गया अपने पास, जो मूलधन था अपना कितना मान के चला था अपन लोगों ने, मूलधन यहाँ मैंने मान लिया है हंड्रेड रुपीज़, तो मेरा मिश्र धन कितना आया, वन ट्वेंटी वन रुपीज़। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे लेकिन मिश्र धन कितना है, टू फोर टू ज़ीरो, इसलिए इस वन ट्वेंटी वन को ट्वेंटी से जब मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तब जाके मेरा जो ओरिजिनल वाला जो क्वेश्चन में मेरे को मिश्र धन दिया हुआ है वो आएगा। ठीक है दोस्तों, इसलिए मैं मूलधन को भी ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दूंगा और यहाँ पे ये नंबर हो जाएगा टू थाउजेंड, तो आपका आंसर आ गया टू थाउजेंड। दोस्तों इसको एक सिंपल वे में मैं दोबारा आपको समझा देता हूँ। सिंपल जब भी आपके पास ऐसा क्वेश्चन आए तो आप रेट को फ्रैक्शन के रूप में लिख लीजिए। तो टेन परसेंट को मैंने वन बाई टेन लिख लिया, टेन के ऊपर टाइम का पावर लगा दीजिए, जैसे टू ईयर है तो यहाँ पे मैं टू लगा दूंगा तो यहाँ पे ये हंड्रेड हो जाएगा। इस हंड्रेड को मानते हुए टेन परसेंट के ऊपर इसके ऊपर आप CI निकाल लीजिए, तो यहाँ पे मेरे को टेन आ गया, यहाँ पे भी टेन आ गया और यहाँ पे वन और आ जाएगा। तो दोस्तों अब मैं यहाँ से जो भी मेरा वैल्यू आ रही है उसको ओरिजिनल वैल्यू से मैं कंपेयर करूँगा। तो यहाँ पे मेरे को मिश्र धन की ओरिजिनल वैल्यू टू फोर टू जीरो दे रखी है और इस हिसाब से मेरे पास जो मिश्र धन है वो और जो अमाउंट है वो वन हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज़ है। ठीक है दोस्तों, तो मेरे हिसाब से तो वन हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज़ है, लेकिन क्वेश्चन ने बोला है कि वो वन हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज़ नहीं टू फोर टू ज़ीरो रुपीज़ है। तो यहाँ पे मैं इसको ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ तो टू फोर टू ज़ीरो आ जाएगा। जब मैं मिश्र धन को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो जो मैंने मूलधन माना है उसको भी मेरे को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा टू थाउजेंड, तो डायरेक्ट आपका आंसर आ गया टू थाउजेंड। अगर दोस्तों आप ये ट्वेंटी नंबर पता नहीं कर पा रहे हैं कि किससे मल्टीप्लाई करना है तो सिंपल सी चीज़ है, टू फोर टू ज़ीरो को आप वन ट्वेंटी वन से डिवाइड कर लीजिए तो आपके पास ये ट्वेंटी नंबर आ जाएगा और ये ट्वेंटी आने के बाद डायरेक्ट इसको मूलधन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। दोस्तों ये जो ट्रिक है बहुत अच्छी है, काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के अंदर इसका यूज़ होगा, तो आप इसको ध्यान से अपने दिमाग में बिठा लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया किसी निश्चित धनराशि पर टेन परसेंट वार्षिक दर से दो वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज चार सौ बीस रुपये है, समान धनराशि पर समान ब्याज दर से तथा समान समय के लिए साधारण ब्याज कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक मतलब ऐसा क्वेश्चन कई बार एग्जाम्स में देखे भी जाते हैं। सिंपल आपको रेट दे दिया है, टाइम दे दिया है और आपको CI दे दिया है, लेकिन आपसे पूछ लिया है साधारण ब्याज कितना होगा। लेकिन जब दोस्तों आपके पास मूलधन यानी कि प्रिंसिपल अमाउंट ही नहीं है तो आप ऐसा ही SIMPLE INTEREST कैसे निकाल लेंगे। तो सबसे पहले आपका टारगेट होना चाहिए कि मेरे को प्रिंसिपल फाउंड, प्रिंसिपल अमाउंट फाइंड करना है।
प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि मूलधन मेरे को निकालना है। मूलधन निकालने के लिए दोस्तों मैंने सिंपल से आपको ट्रिक बताया था, जो मैं एक लास्ट क्वेश्चन में मैंने डिस्कस किया है। रेट को वन बाई टेन लिख लिया, दो वर्ष है इसलिए स्क्वायर करके हंड्रेड आ गया। यहाँ से जब मैंने इसका ब्याज निकाला तो ट्वेंटी वन रुपीज़ आ गया। अब दोस्तों वहाँ पे मेरे को मिश्रधन दिया हुआ था तो यहाँ से मैंने मिश्रधन निकाल के उससे कंपेयर किया, लेकिन इस बार मेरे को यहाँ पे क्या दिया हुआ है, चक्रवृद्धि ब्याज। तो मेरे हिसाब से चक्रवृद्धि ब्याज कितना है, ट्वेंटी वन। इसके क्वेश्चन के हिसाब से कितना है, चार सौ बीस। तो इसको चार सौ बीस बनाने के लिए मेरे को इसको ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब ये फोर हंड्रेड ट्वेंटी आ जाएगा। इसलिए इसका मतलब हो गया कि मेरे को मूलधन को भी ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे मेरा मूलधन आ गया टू थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। अब टू थाउजेंड रुपीज़ का दो वर्ष का अपन फॉर्मूले से, जो अपना फॉर्मूला होता है P R T divide by hundred, ये SI का फॉर्मूला होता है। यहाँ पे आपके पास सब कुछ आ चुका है। पी की वैल्यू आपके पास टू थाउजेंड, आर की वैल्यू टेन परसेंट और टी की value two year divide by hundred. तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं, तो ये आपका आ जाएगा फोर हंड्रेड रुपीज़ आंसर। ठीक है दोस्तों, तो ये सारे क्वेश्चंस होपफुली आप लोगों को समझ में आए होंगे। ठीक है, अब मैं लास्ट क्वेश्चन जो मैंने आपको एक बताया था, मैं उसकी दोबारा से आपको एक ट्रिक बताऊंगा, वो मैं दोबारा से आपको बताने जा रहा हूँ। ये वाला जो क्वेश्चन है इसकी मैं ट्रिक आपको बताने जा रहा हूँ दोबारा से। एक तो मैंने ये फॉर्मूला जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है इस हिसाब से आपको इस क्वेश्चन को सोल्व करके बताया था। दूसरा मैं आपको दूसरे हिसाब से बताने जा रहा हूँ CI और SI के अंदर डिफरेंस क्या होता है। दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि CI और SI को निकालने के लिए रेट का अपन यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर रेट क्या है, ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट को वन बाई फाइव लिख सकता हूँ, टू ईयर्स है इसलिए इसका मैंने ट्वेंटी फाइव मान लिया, यहाँ पे स्क्वायर कर लिया, ठीक है, फाइव का स्क्वायर करके यहाँ पे लिख लिया। इसके बाद में यहाँ पे one by five, one by five, तो यहाँ पे भी फाइव आ गया, यहाँ पे भी फाइव आ गया, और यहाँ पे वन बाई फाइव यानी कि वन आ गया। ठीक है दोस्तों, यहाँ से दोस्तों एक सिंपल सी चीज़ पता चल रही है, ये वाली जो ऊपर वाली लाइन होती है ये हमेशा Simple Interest होती है, और ये जो टोटल मिलाने के बाद जो आता है ये आता है Compound Interest, यानी कि यहाँ पे टेन है वो क्या है, CI है, और इलेवन है वो SI है। ये जो टेन है वो SI है और जो इलेवन है वो CI है, उल्टा मैंने लिख दिया था, सॉरी फॉर that. ठीक है, तो इससे क्या होगा आपको पता चल रहा है, इससे क्या है कि ये जो नीचे जो भी नंबर आता है ये हमेशा SI और CI का डिफरेंस होता है। ध्यान से समझना, देखो मेरी इस बात को, यहाँ पे मैंने ट्वेंटी फाइव लिखा, यहाँ पे फाइव फाइव, यहाँ पे मैंने वन लिखा। ठीक है दोस्तों, ये आपको समझ में आ गया होगा मैंने कैसे लिखा। तो जो ऊपर वाली जो लाइन होती है ये, ये हमेशा दोनों को जोड़ने के बाद में ऐसा ही होता है, और इन सबको जोड़ने के बाद में क्या होता है, CI होता है। यानी कि SI हो गया यहाँ पे टेन, CI हो गया वन, ठीक है, अब CI हो गया इलेवन। यहाँ पे डिफरेंस हमेशा यही रहेगा जो नीचे नंबर आता है, तो इसलिए डायरेक्ट आपको दिमाग लगाना है डिफरेंस कितना है, वन है। यहाँ पे डिफरेंस कितना है, वन है, लेकिन अपने क्वेश्चन के हिसाब से डिफरेंस कितना है, फोर्टी एट। इसको वन को फोर्टी एट बनाने के लिए मेरे को कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फोर्टी एट। इसलिए इस ट्वेंटी फाइव को जो अपना प्रिंसिपल अमाउंट अपन ने मान के चला है, इसको भी किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फोर्टी एट। तो अपना आंसर वन टू डबल जीरो आ जाएगा। दोस्तों होपफुली ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और इसका पार्ट टू जल्दी ही मैं रिलीज़ कर दूंगा। पार्ट टू का लिंक आपको इस वीडियो के अंदर मिल भी जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो हमारे चैनल को Subscribe कर लें। नीचे आपको एक बटन दिखाई दे रहा होगा, उस बटन पर क्लिक करके आप लोग हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ Share कीजिए ताकि उनको भी पता चल सके, ठीक है। और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you very much.